Hi friends, welcome to my new video. अगर जहां आप इस वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक करें, क्योंकि मैं ऐसा आपको Yt studio का ऐसा सेटिंग बताने वाला हूं जिससे आपका कंटेंट viral हो जाएगा। तो कंटेंट viral करने के लिए आपको उस सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा। तो मैं चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और आपको Yt studio का सेटिंग कैसे ऑन करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले अगर जहाँ आप भी वन के सब्सक्राइबर को आप कंप्लीट कराना चाहते हैं तो मैं उसमें आपका मदद करूंगा। तो उससे उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने चैनल का लिंक और अपना नाम कमेंट में पेस्ट कर दें। तो मैं चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। तो देखिए मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन को ऑन कर लिया हूं। ठीक, अब उसको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने Yt studio में। Yt studio में जाने के बाद अब आपको वहां से अपना Yt studio को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आपको करना क्या होगा, आपको आ जाना है अपने कंटेंट में। कंटेंट में आने के बाद अब आपको फिल्टर को टच कर देना है। फिल्टर में, ठीक, फिल्टर में जैसे आप टच करते हैं वैसे ही आपके सामने कुछ ऐसा नज़र आता है कि ढेर सारे ऑप्शन में, इसी ऑप्शन के ऐसे और भी बेसिक सेटिंग है जो आपको देखने को मिलते हैं, अभी मैं उससे भी बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, शॉर्ट बाय शॉर्ट बाय में आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है मोस्ट व्यूज, यहाँ पर मोस्ट व्यूज। ठीक, अब दूसरे नंबर पे आता है एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी में मैं आप कौन सा पांच ऑप्शन है, पांच ऑप्शन में किस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है उसके लिए जो अपना कंटेंट है मैं पब्लिक के लिए बनाता हूं, तो जो मैं मेरा कंटेंट पब्लिक के लिए है तो मैं पब्लिक के लिए सेलेक्ट करूंगा। सेकंड नंबर पर मैं पब्लिक सेलेक्ट करूंगा। व्यूज है जो आपका यहाँ पर लेस देन पर क्लिक रहेगा, आपको उससे मोर देन पर क्लिक कर लेना है। फर्स्ट ऑप्शन पर उसे क्लिक करना है। यहाँ पर आता है रिस्ट्रिक्शन। रिस्ट्रिक्शन में ऐसा चार ऑप्शन है, तो चार ऑप्शन में से आपको किस ऑप्शन पर टिक करना है, तो थी तीसरे ऑप्शन पे आपको टिक करना है। यहाँ से not not made for kid, ठीक, यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है। अब उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ से आपको एक इम्पॉर्टेंट सेटिंग और मैं बताता हूँ। आपको जाना है एनालिटिक्स में। एनालिटिक्स में आप जैसे ही जाते हैं वहाँ यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको एक रिसर्च। रिसर्च में देखने को मिलेगा आपको एकदम बेसिक सेटिंग बताता हूँ जो कोई नहीं बताया होगा। तो इससे पहले करना क्या होगा, आपको देखिए यहाँ पर दिया गया है सर्च। ठीक, सर्च पर क्या है, तो सर्च पर हम कैसे सर्च कर सकते हैं, जैसे मैं वीडियो पर व्यूज कैसे बढ़ाऊं, ठीक, व्यूज कैसे बढ़ाएं, वीडियो पर व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो इसके मदद लेकर आप वीडियो का रैंक करवा सकते हो। तो रैंक कैसे करवाना है ये ये जानिए। आपको यहाँ से आपको कुछ कीवर्ड मिलेंगे, ठीक, जो यूट्यूब पर आपके वीडियो पर आकर सर्च करते हैं। तो अगर जहां आप इस वीडियो पर इस जो कंटेंट दिया गया है ये ये कीवर्ड जो दिए गए हैं, अगर जहां इस पर आप वीडियो बनाओगे तो आपका व्यूज रैंक कर जाएगा। इस कंटेंट पर आपको वीडियो बनाना मस्ट है। कि किस पर वीडियो बनाना चाहिए देखिए मैं आपको बताता हूँ।
तो सर्च ऑन यूट्यूब, यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा सर्च क्या हो रहा है, जैसे how to get more views on YouTube. ठीक, यूट्यूब पर हम ज़्यादा व्यूज कैसे लाएं, इस पर आपको वीडियो बनाना चाहिए। सेकंड नंबर पर क्या है, देखिए ये ज़्यादा से ज़्यादा रैंक करवा रहा है कि मतलब ज़्यादा ऑडियंस है, और ज़्यादा ऑडियंस जिस टॉपिक पर सर्च करते हैं उसी टॉपिक पर हमें वीडियो बनाना होता है। तो आपको इसी टॉपिक पर वीडियो बनाना है। तो सेकंड नंबर पर देखिए कौन सा है, how to get lots of views on YouTube fast. ठीक, सेकंड नंबर भी यही है कि हम यूट्यूब पर फास्ट व्यूज ज़्यादा से ज़्यादा कैसे ला सकते हैं। सेकंड पर आप देखिए best way to get views on YouTube, ये भी है कि हम यूट्यूब पर ज़्यादा व्यूज या ज़्यादा कैसे लाएं, ज़्यादा कैसा कैसा रास्ता है कि हम अपने वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज ला सकते हैं। तो ये है, हम यहाँ से सर्च कर सकते हैं और सर्च करने के बाद हमारा जो कीवर्ड रैंक करेगा हमें उस पर वीडियो बनाना होता है। तो यहाँ से देखिए watched on YouTube, watch on YouTube पर जो है देखिए पाँच से दस व्यूज आता है। ये सारे वीडियो बना चुके हैं। इनका वीडियो अगर जहाँ आप भी इस टॉपिक पर वीडियो बनाओगे ना तो इनके वीडियो के सजेशन में आपका कंटेंट जाने लगेगा। ठीक, यहाँ से कंप्लीट हो गया। ये इन सारे सेटिंग को आपको ऑन कर लेना है और मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप वीडियो को एक शेयर करना मत भूलना।